Hello everyone, welcome to Kiara success shot. Kiara success shot में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं कृतिका। एक बार फिर से बात करने वाले हैं हम लोग Uppcl executive assistant typing के बारे में। आप लोगों की कुछ क्वेरीज जो हैं लगातार मैंने कई लोगों से सुनी कि आप अलग-अलग software पे typing कर रहे हैं तो आपकी speed अलग-अलग आ रही है। कई सारे लोग जो हैं इससे भी प्रभावित हैं और कई सारे लोग अभी ये डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि उन्हें किस प्लेटफॉर्म पे typing करनी चाहिए। ठीक है, तो इसी के साथ मैं कुछ आपको चीज़ें बताने वाली हूँ इस वीडियो में और साथ ही आपको एक मोटिवेशन भी मैं दूँगी कि आपको जो है किस तरह से करना है काम और बिल्कुल नर्वस नहीं होना एग्ज़ाम पीरियड में, क्योंकि देखो आपके पास टाइम भी कम है और आप इसको स्किप भी नहीं कर सकते हो। देखो दोनों चीज़ें हैं आपके साथ, आप छोड़ भी नहीं सकते इसे और ऐसा तो है नहीं कि आपको पता है आप क्वालिफाई हो और आप इसे छोड़ दो, ये भी आपसे नहीं होगा, है ना। तो जब करना ही है तो अच्छे तरीके से करो और बेटर तरीके से करो ताकि आप जो है वहाँ पे अपना हंड्रेड परसेंट दे पाओ। होना और नहीं होना ये बात की बात है, ये आपकी दिक्कत नहीं है। ठीक है, आपको सिर्फ इतना करना है कि अपना हंड्रेड परसेंट देना है। अब बात कर लेते हैं सबसे पहले हम लोग typing software की। तो जैसा कि मैंने, जिन लोगों ने पर्सनल, बहुत सारे लोगों ने जो है मैसेजेस के थ्रू पूछा था, ठीक है ना, तो मैं उनको आपको ये बता दूं कि देखो typing के लिए अगर आप किसी भी एक software पे typing की प्रैक्टिस कर रहे हो तो बार-बार प्लेटफॉर्म को चेंज मत करिए ना। अब देखो आप जे आर typing tutor पे अगर typing कर रहे हैं तो बहुत अच्छा है, बहुत ही बेहतर है, आप typing करिए, उस पर कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, कुछ लोग जो है और भी अलग-अलग software पे कर रहे हैं, सोनी typing पे कर रहे हैं, कुछ लोग इंडिया typing पे कर रहे होंगे, कुछ लोग टाइपिंग बाबा पे कर रहे होंगे, मतलब जैसे बहुत सारे जो है ना इसमें। तो इसमें जो है software पे आप जिस पे भी typing कर रहे हो, अब ये नहीं है कि किसी दूसरे का सुन लिया कि किसी दूसरे ने किसी और पे कर लिया है तो आप तुरंत उससे स्विच कर गए, तो ऐसा नहीं करना है आपको। क्यों स्विच कर रहे हो बार बार? हाँ, मन में अगर एक चीज़ आती है कि नहीं मेरा एकदम परफेक्ट है, मैं दूसरे पर भी करके देखना चाहता हूँ कि मेरा कितना आ रहा है, तो ठीक है भाई कर लो। लेकिन अब बार बार आपकी speed भी नहीं बढ़ रही है, आप जो है एक बार स्विच कर रहे हो टाइपिंग बाबा पे कर रहे हो, एक बार जे आर ट्यूटर पे कर रहे हो, तो इस तरह से नहीं करना है आपको। एक पकड़िए और एक के साथ ही जो है एकदम फिक्स रहिए, ठीक है ना। एक पे ही प्रैक्टिस करिए, बार बार प्लेटफॉर्म को चेंज करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। और जिस पर भी करिए उस, उसके लिए पूरा कॉन्फिडेंट रहिए कि मुझे इस पे करना है और इस पे मेरा अच्छा speed आ रहा है, उसको फोकस करिए अभी, ठीक है। क्योंकि जब आप स्टार्ट कर रहे थे तब मैंने कहा था कि आप ये भी देखो कि आपसे एरर्स ना हों। speed को मेंटेन करने की सबसे बड़ी चीज़ जो होती है ना वो एरर्स ही है। एरर्स आप बार बार करते रहेंगे तो बार बार आप बैक स्पेस दबाएंगे, और कोशिश तो ये करो कि बैक स्पेस का ऑप्शन ही ऑफ़ कर दो वहाँ पर, ताकि न रहेगा ना करोगे, ठीक है।
तो इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा। और जो मैंने आपको बताया है software जो है तो वो आपका है जे आर, है ना, टाइपिंग ट्यूटर। तो इस पर आप typing कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, सोनी पे कर रहे हैं तो भी ठीक है, लेकिन जैसे एक होता है कि जो इंटरफेस इसका है वो काफ़ी अच्छा है जे आर टाइपिंग ट्यूटर का, अगर आप इस पर प्रैक्टिस कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप इस पर करिए प्रैक्टिस, ठीक है। अच्छा है ये और सही है, इसका इंटरफेस सही है, बढ़िया है, ठीक है। अब कुछ लोगों की क्वेरी ये है कि speed अलग-अलग आ जाती है, तो देखो speed अलग-अलग आने का सिर्फ इतना ही मतलब है कि या तो जो आप दूसरे वाला कर रहे हो उसमें कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जिसमें ज़्यादा अल्फ़ाबेट्स हैं, है ना, कोई बड़ा वर्ड है। भाई देखो जब आपका जब पैराग्राफ मॉडरेट लेवल का होगा या टफ लेवल का होगा तो speed आपकी ऑटोमेटिक कम हो जाएगी उसमें, है ना। आप एरर्स करने लगोगे जल्दीबाजी में, कुछ भी आपसे हो सकता है, कोई आप दबाना एल चाह रहे हो, दब कुछ और गया अगल बगल वाला उससे, तो ये सारी चीज़ें होती हैं। इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा, ठीक है, कि आप एकदम पता चला कि बीस वर्ड पर मिनट कर रहे हो उसमें पैंतीस हो गया, या उसमें पैंतीस कर रहे हो तो उसमें पच्चीस हो गया, तो कोई ऐसा नहीं होगा। और वो भी होगा भी तो डिपेंड करेगा कि पैराग्राफ किस तरह का है, किस लेवल का है पैराग्राफ, ठीक है। इसके लिए परेशान मत होइए। अब आती है बात कि जैसे अब आप लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं तो देखो घर का माहौल तो बेसिकली सबका भाई एग्ज़ामिनेशन हॉल से अलग ही होता है ना। भाई घर में एग्ज़ाम वाली फीलिंग आप जैसे वहाँ पे सारे बच्चे करते हैं वैसा फीलिंग तो आपको नहीं आने वाला है। बस इतना समझिए कि आपको नर्वस नहीं होना है एग्ज़ामिनेशन जब भी आप वहाँ पे typing देने जाएंगे आप एकदम नर्वस, अभी से भी नर्वस मत होइए। बस इतना समझिए कि आपको इस लड़ाई को लड़ना है, ठीक है, आपके पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, लड़ना है ही तो ठीक है, लड़ के आओ ना अच्छे से। तो वहाँ पर आपको जा कर के बिल्कुल पैनिक नहीं होना है और किसी तरह की कोई भी घबराहट मन में मत रखिए। जितना भी आपसे हो रहा है एक्यूरेसी मेंटेन करने की कोशिश करिए, speed बढ़ जाएगी अपने आप, ठीक है। एक्यूरेसी मेंटेन करने की कोशिश रखिए, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतनी ज़्यादा आपकी जो है speed बढ़ेगी ही, इसमें कोई डाउट नहीं है। और जो आप लोग जो है, जो ये मैंने बताया कि जो इतनी सारी आप लोगों की क्वेरीज़ हो जाती हैं कि अभी भी लोग घबरा रहे हैं इसमें कि मैं मतलब मेरा अभी जो है स्टार्टिंग है, मेरे से हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। देखो बहुत से लोग करने वाले कर ले जाते हैं, है ना। कुछ लोग ये कह रहे हैं मेरे अभी एक ही महीना हुआ सीखते हुए, कैसे होगा होगा। तो करो ना, आठ घंटा दस घंटा लगातार typing करो, डेली typing करो, हो जाएगा। मैंने भी देखा है कई लोगों को एक एक महीने में करते हुए, और लोग कर ले जाते हैं, ठीक है ना। सिर्फ क्वालिफाई करना है ना, जितना जो आपका क्वालिफिकेशन के लिए जितना क्राइटेरिया है अगर उतना ही कर लोगे ना तो भी क्वालिफाई हो जाओगे, ठीक है। ज़रूरी थोड़ी है कि आप पचास वर्ड पर मिनट ही करके आएँ, ज़रूरी तो नहीं है ना, वो तो आपकी लिमिट है, आप जितना कर लो, आप अस्सी वर्ड पर मिनट कर लो, ठीक है, ये मैटर नहीं करता है। अगर thirty five word per minute है वहाँ पे और थर्टी फाइव ही करके आ गए तो भी क्वालिफाई हो जाओगे, हो जाओगे ना, क्वालिफाई तो करना है, तो क्वालिफाई तो हो ही जाओगे। तो लेकिन जो जितना लाना है उतना तो आपको लाना ही पड़ेगा ना, तो उसके लिए तो मेहनत करनी पड़ेगी ना। तो उतने के लिए मेहनत करिए, क्योंकि ऑप्शन नहीं है कुछ आपके पास, और ये आपको करना होगा अगले मेरिट तक जाने के लिए, अगले मेरिट में आने के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ें करती रहिए। बाकी कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट करिएगा, इंस्टाग्राम पे भी आप मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। और अगर कोई क्वेरी होती है तो कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। और कोशिश करती हूँ कि आप लोगों को भी मोटिवेट करती रहूँ, ताकि आप लोग जो हैं, जो इस अभी पड़ाव पर हैं कि मतलब ये typing उनको देना है, तो बिल्कुल नर्वस मत होइए और भगवान पे भरोसा रखिएगा, सब कुछ अच्छा होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.